नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि आप एकदम बढ़िया सी आटे की फूली फूली पूरियाँ कैसे बनाएं। देखिए, आलू की सब्जी हो, कोई दाल हो या कुछ भी हो, तो हमें पूरियाँ खाना ऑटोमेटिकली ऐसा होता है कि पूरियाँ खाएं वो बहुत ही अच्छी होती है। तो एकदम फूली फूली पूरियाँ बनाएंगे, वो भी सिर्फ और सिर्फ गेहूं के आटे में से। उसके लिए एक बाउल ले लें, इसके अंदर आपको डाल देना है तीन कप गेहूं का आटा, या जितनी आपको पूरियाँ बनानी है उतना आटा ले लें। स्वाद के अनुसार नमक, एक चम्मच इसके अंदर आपको डाल देना है तेल। अच्छे से मिला लेना है इन सभी चीज़ों को। उसके बाद थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और आटा गूंदेंगे। तो यहाँ पर जो पूरियों के लिए आटा गूंदना है ना, वो ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ही ज़्यादा नरम, मीडियम सॉफ्ट आटा गूंदना है, इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी डालना। कई बार क्या होता है ना कि हमें ऐसा लगता है कि हमें सब पता है और हम पानी एक साथ ही डाल देते हैं, तो उससे आटा कभी-कभी नरम हो जाता है। तो ऐसी गलती ना करें, ना ही ज़्यादा सख्त ना ही ज़्यादा नरम, मीडियम सॉफ्ट आटा गूंद लें। उसके बाद आटे पर आपको लगा लेना है बिल्कुल थोड़ा सा तेल। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल थोड़ा सा तेल लगा लेंगे या फिर घी भी आप लगा सकते हैं। अच्छे से आटे को मसल लेना है। मसलने के बाद इसे ढककर पाँच से दस मिनट के लिए रख देना है। ज़्यादा नहीं, बस पाँच से दस मिनट तक। अगर नहीं है टाइम तो आप तुरंत भी बना सकते हैं। अब पाँच से दस मिनट के बाद पूरियाँ तलने के लिए मैंने तेल गरम करने रख दिया है। ढक्कन को हटा लेंगे, आटे को अच्छे से मसल लेंगे। थोड़ा सा आटा लेकर दोनों हाथ के बीच में मसल लेंगे और इस तरह से सारी लोइयाँ मैंने बना ली है। चकले पर रखेंगे सारी लोइयों को, एक लोई के ऊपर दोनों तरफ हम थोड़ा-थोड़ा तेल लगाकर इसे बेलना है। अब देखिए पूरियों का दूसरा स्टेप ये है, पहला तो ये कि मीडियम सॉफ्ट आटा गूंदें, दूसरा ये है कि पूरी ज़्यादा मोटी भी ना बेले और ज़्यादा पतली भी नहीं। मोटी बेलेंगे तो फूलेगी नहीं, पतली बेलेंगे तो तेल में डालते ही जल जाएगी। तो इसलिए मीडियम पूरी बेले। और इसके लिए जो तीसरी बात ध्यान ये रखनी है कि इसके लिए जो तेल है वो अच्छा गर्म होना चाहिए, नहीं तो ठंडे तेल में डालेंगे तो पूरी फूलेगी भी नहीं और अच्छे से तले मतलब फ्राई भी नहीं कर पाओगे। देखिए अब ये जो पूरी है गरम गरम तेल में आपको डालनी है, इसके ऊपर तेल डालते जाना है और इसे अच्छे से तल लेना है। ऐसे नहीं कि एक पूरी सारी की सारी पूरियाँ ऐसे ही फूलेगी। अब आप इसे चाय के साथ लें या कोई भी तरह की दाल या सब्जी के साथ, सच बता रही हूँ बहुत ही मज़ा आ जाएगा। ट्राई करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.